Hey guys welcome to my channel. आज हम फिर से खेलने जा रहे हैं ranch simulator. और भाई लास्ट एपिसोड में मैंने चैलेंज लिया था कि मुझे 50 पिग खरीदने थे और भाई मैंने वो चैलेंज कंप्लीट कर लिया था। 50 पिग मैंने खरीद लिए हैं, थोड़े बहुत ये बड़े भी हो चुके हैं। तो आज की इस वीडियो में भाई इनको मुझे मार के बेचना और देखना भाई हमें कितना ज्यादा प्रॉफिट होगा। साथ ही भाई मेरी ना कुछ गाय भी मर गई थी, जैसा कि मैंने लास्ट एपिसोड में बताया था। तो मैं सोच रहा हूँ पहले भाई जितने भी ये खाली कंपार्टमेंट है ना उतनी मैं गाय ले आता हूँ। तो मैं गिन लेता हूँ इनको, वन टू थ्री, तीन तो ये खाली है और चौथा बीच में खाली है। तो मुझे चार गाय खरीद के लानी है। साथ ही भाई मैंने ना एक फ्यूल का टैंकर भी खरीदा था, आपको याद होगा। और भी भाई काफी ज्यादा चीजें करी थी, जैसे कि पाइनएप्पल को बेचा था, बहुत सारे कूलर्स खरीदे थे। और ये देखो भाई फिर से पाइनएप्पल उग चुके हैं इनके ऊपर। तो भाई मुझे ना फटाफट से इनकी हार्वेस्टिंग भी करनी पड़ेगी। और आप में से ना एक भाई ने मेरे को कमेंट करके बोला था कि आप ना भाई कूलर के अंदर पाइनएप्पल को मत इकट्ठा करो, आप बास्केट के अंदर इकट्ठा करो, बास्केट के अंदर ज्यादा पाइनएप्पल इकट्ठे हो जाते हैं। तो एक बार ना मैं ये वाला तरीका भी ट्राई करने वाला हूँ, लेकिन यार इसके अंदर ऑलरेडी इकतीस एग है। तो भाई मुझे ना एक नई बास्केट खरीदनी पड़ेगी, या फिर मेरे पास और एक बास्केट नहीं है भाई, मेरे पास बास्केट नहीं है। तो कोई नहीं, मैं बास्केट खरीद के ले आऊंगा। फिलहाल तो भाई मैं इन पाइनएप्पल को तोड़ लेता हूँ। और ये देखो भाई, अगर मैं ज़्यादा टाइम तक अपने पाइनएप्पल लगे रहने देता हूँ तो ये फसल ख़राब हो जाती है, तो ये मुझे हटानी पड़ेगी। और हार्वेस्टिंग करना भाई मैं शुरू कर देता हूँ। कुछ नहीं करना, बस प्लांट पे जाना है। और ये वाला भी खराब हो चुका है, इसको भी रिमूव कर देता हूँ। और बस मुझे भाई पाइनएप्पल तोड़ने हैं, बहुत ही ज़्यादा ईजी और बढ़िया काम है ये तो। ठीक है, पाइनएप्पल को बेच के भाई इतना प्रॉफिट नहीं होता, तो मैं अभी इकट्ठे करते जा रहा हूँ इनको एक साथ भाई मैं इनको बेचूंगा। और मैं सोच रहा हूँ भाई और भी ज़्यादा मुझे शायद खेत लगाने पड़ेंगे, क्योंकि अभी ना ये थोड़े कम है। और ये भाई वन टाइम इन्वेस्टमेंट है, मतलब ये देखो ये पाइनएप्पल के झाड़ उग चुके हैं, तो इनके ऊपर लगातार पाइनएप्पल लगते रहेंगे लगते रहेंगे। मुझे अब भाई इनके अंदर सीड डालने की जरूरत नहीं है जब तक कोई मेरा पौधा खराब ना हो जाए। और अगर मैं ढंग से भाई इनकी देखभाल करूंगा ना, मॉनिटरिंग करूंगा कि ये कौन से के अंदर कितने फ्रूट हैं, तो ये भाई खराब भी नहीं होंगे। ये वाला भी खराब हो चुका है, तो इसको भी रिमूव कर देता हूँ। कुछ ना बीच बीच में प्लांट खराब हो गए हैं। और दवाई डालने का सिस्टम भाई है तो सही इस गेम में, लेकिन मुझे ओ मैंने गलती से भाई सही वाला प्लांट हटा दिया। कोई नहीं भाई, मैं फिर से उगा लूंगा, मेरे पास सीड की कमी नहीं है, बहुत सीड है मेरे पास। अब भाई मुझे ना अंगूर की खेती करनी पड़ेगी, क्योंकि पाइनएप्पल में तो इतना ज़्यादा प्रॉफिट नहीं हुआ, तो मैं अंगूर के सीड खरीद के लाने वाला हूँ। और बीच में ना भाई मैं दो दो खेत और लगाने वाला हूँ, और उसके अंदर हम अंगूर की खेती करेंगे। सारे के सारे पेड़ों से भाई मैंने पाइनएप्पल तोड़ लिए, और अब जितने भी पेड़ खराब हो गए ना भाई उनको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, क्योंकि इनकी जगह भाई मुझे नए प्लांट लगाने होंगे। ठीक है भाई, इस साइड के सारे के सारे मैंने खराब प्लांट हटा दिए हैं, इस साइड का सिर्फ एक रह गया है, तो इसको भी मैं हटा देता हूँ। चलो ठीक है, ये भी हट चुका है, बढ़िया। अब भाई अपना एनिमल ट्रेलर उठाते हैं और निकल पड़ते हैं जनरल स्टोर पे। अभी ना भाई पाइनएप्पल पड़ी रहने देते हैं, मैं इनको नहीं बेच रहा, अभी मैं थोड़ा और इकट्ठा करने वाला हूँ। और थोड़ी बहुत देर में ये पिग्स भी मेरे बड़े हो जाएंगे, तो मैं इनको भी बेच दूंगा, तो टेंशन नहीं है। फिलहाल तो मुझे चार गाय खरीदनी है, तो ठीक है चार गाय तो आई थिंक इसके अंदर एक बार में आ जाएंगी। पहले तो इसको मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, ऑल राइट। और अब भाई गाड़ी स्टार्ट करते हैं। एंगल हो चुका है ख़राब, मुझे एफपीवी मोड के अंदर गाड़ी चलानी पड़ेगी हमेशा की तरह। और एफपीवी मोड का भाई गाड़ी चलाने का एक्सपीरियंस अलग ही लेवल का है, मतलब भाई मज़ा बहुत ज़्यादा आता है, लेकिन गाड़ी को कंट्रोल करना इतना ज़्यादा आसान भी नहीं है। और ट्रेलर कभी कभार तो भाई अटक भी जाता है उल्टी सीधी जगह पे, तो मुझे वो भी सेव करना पड़ता है।
और ये वाली मशीन है भाई मुझे हमेशा खुश कर देती है, इनके अंदर काफ़ी ज़्यादा ऑयल जमा होता रहता होता रहता, मुझे कुछ नहीं करना पड़ता। बाकी अपनी गाड़ी को ना मुझे कुछ ऐसा लगाना होगा कि मुझे अपनी गाय को इसके अंदर भरने में थोड़ी आसानी रहे, ठीक है, ये बिल्कुल सही तरीका है। और अब भाई मुझे चार गाय खरीदनी है। इसके अलावा भाई मैं अपने लिए फिर से एक कुत्ता खरीदने वाला हूँ। भाई पता नहीं मैं इतने कुत्ते क्यों खरीदता हूँ। इस बार ना मैं लैबरा खरीदूंगा, ठीक है। और मुझे गाय खरीदनी है तो मैं वाइट खरीदूंगा सबको? नहीं, आ, मैं वन टू दो ब्राउन, दो ऐसी और हो तो गई चार भाई। और कितनी खरीदनी है? चार ही तो खरीदनी है, दो ऑलरेडी मेरे पास है वाइट, तो ठीक है चेकआउट कर लेता हूँ। इनके अलावा भाई मैं एक लैबरा खरीद लेता हूँ, एड टू कार्ट। बिल्ली भाई मैं नहीं खरीद रहा अभी, बिल्ली के लिए अभी टाइम है। एक मिल्किंग मशीन भाई एक खरीदूं या फिर दो खरीद लेता हूँ, दो आई थिंक काफ़ी रहेंगी। ईयर टैक्स नहीं खरीदना और मोल्ड वगैरह, चलो ब्लू मोल्ड और खरीद लेते हैं। One two three four five six seven eight nine ten, ten I think काफ़ी है। और इसके अलावा पंपकिन सीड या फिर कुछ ऐसी चीज़, डॉगी का फूड वगैरह ऑलरेडी रखा हुआ है। तो ग्रेप्स के भाई मुझे सीड खरीदने हैं, तो अभी खरीद के ले जाता हूँ, लेकिन अभी भाई मैं इनको उगाऊंगा नहीं, उगाने के लिए मैं वापस आऊँगा। पता नहीं भाई मैंने कितने ऐड कर लिए, लेकिन ठीक है जितने भी ऐड किए उतने काफ़ी होने चाहिए। एक भाई मुझे बास्केट भी खरीदनी थी, चलो दो बास्केट खरीद लेता हूँ और एक कूलर भी खरीद लेता हूँ, ठीक है। सब कुछ हो चुका है ऐड, अब मैंने चेकआउट कर लेता हूँ। अड़तालीस सौ डॉलर का सामान फिर से ले लिया तुम्हारे भाई ने। और गाय देखो भाई छूट छूट के जा रही है। और जब भी भाई मैं यहाँ से गाय खरीदता हूँ ना, इतनी ज़्यादा ये दुबली पतली आती है, क्या बताऊँ। और ठीक है ठीक है ठीक है, इसके अंदर मुझे पहले तो ये ट्रांसपोर्ट करनी है और ये इसके अंदर जा चुकी है, ठीक है। इसको देख लेता हूँ। ओ भाई कुत्ता भाग गया मेरा, इसको भी ट्रांसपोर्ट कर देता हूँ। भाई ये देखो कहाँ चलेगी वो वाली गाय, मतलब भाई थोड़ी सी ढील छोड़ो ये पता नहीं कहाँ कहाँ भाग जाती है। एक गाय भाई वहां चलेगी, मतलब भाई फालतू की मेहनत है, अब मुझे वहां वहां से ये पकड़ के लानी पड़ेंगी। चल मेरी गाय तबक तबक, चल चल चल, तुझे भाई तेरी जगह पर पहुंचा देता हूँ। आजा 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 आजा। और ये गई इसके अंदर, आराम से चली जानी चाहिए। ठीक है भाई ठीक है, गई इसके अंदर, बढ़िया। अपने कुत्ते का नाम डाल देता हूँ मैं, इसका नाम डाल देता हूँ मैं। आ भाई मुझे कुछ ज़्यादा फैंसी नाम एक तो सोचना आता नहीं है। और पेट, भाई पेट नाम चेंज कैसे करूँ? एक सेकेंड एक सेकेंड, आ जा जा, ठीक है। Dog is now following you, okay. मेरे पास ना पीछे नेम टैग पड़े हुए हैं डॉग के, तो मैं उसको उठा के इसका नेम चेंज कर सकता हूँ। ये रहा भाई नेम टैग, दो बचे हुए हैं अभी भी। इस कुत्ते का नाम डाल देता हूँ भाई मैं, डॉग ही डाल देता हूँ, डॉगी, डॉग काफ़ी है, डॉग ही बोलेंगे हम इसको। ठीक है भाई ठीक है, बढ़िया। क्योंकि इससे पहले भाई दो बार मैंने शेरू नाम रखा था इतने प्यार से, लेकिन वो कुत्ता मुझे हर बार धोखा दे के भाग जाता था। और ये देखो भाई हम सीड को अपनी बास्केट के अंदर भी रख सकते हैं। यार ये मुझे पता नहीं था भाई। सीड चलो बास्केट के अंदर आ जाएंगे और मोल्ड आ जाएंगे मेरे कूलर के अंदर। मैंने कूलर को इसलिए खरीदा था, मुझे सीड और मोल्ड एक साथ ही रखने थे इसलिए। ठीक है, सारा का सारा मोल्ड और ये इसके अंदर आ जाएगा। अरे आ जा तू भी, तू भी आ जा, तू भी आ जा और तू भी आ जा। एक सेकंड एक सेकंड, मुझे ना एक मशीन भी खरीदनी थी, मुझे अपने पिक्स भी तो मारने हैं ना, और मैं उनको बंदूक से नहीं मारूंगा, मैं भाई ये वाली मशीन खरीदने वाला हूँ। एड टू कार्ट, ठीक है, चेकआउट। इस वाली मशीन से हम पिक्स को मार सकते हैं, ये पिक्स को मारने वाली मशीन है। इसके अलावा एक बार और नजर मार लेता हूँ। हाँ कुछ नहीं खरीदना, फार्मिंग का कोई सामान नहीं है, टूल्स वगैरह ठीक है ठीक है ठीक है। फूड एंड वाटर कुछ नहीं खरीदना, सब कुछ है मेरे पास। ये वाली मशीन आ चुकी है। ये सी ओ टू गन है क्या? ठीक है, इसको, इसकी रेंज देख लेता हूँ कितनी है। रेंज थोड़ी कम है इसकी। ऑल राइट, और इसको मारने के लिए मुझे क्या करना है? ओ ठीक है ठीक है ठीक है। ओ भाई ये तो काफ़ी स्पीड से मार सकती है, बढ़िया। चलो इसको भी ले चलेंगे। फिलहाल कूलर्स का काम हो गया ना, तो एक बार देख लेता हूँ गाड़ी के नीचे कुछ सामान तो नहीं पड़ा हुआ। ठीक है, गाड़ी के नीचे कुछ नहीं है। एक गाय भाई अभी भी फरार घूम रही है, कोई नहीं भाई उसको तो मैं ले आऊँगा। और कूलर को रख देता हूँ ऊपर। दो दो बास्केट खरीद लिए मैंने, एक के अंदर मैंने सीड रख लिए थे, दो सीड भाई यहाँ पे पड़े हुए हैं, तो बास्केट भी चलो ऊपर ही रख देते हैं, बास्केट को भी यहाँ आ जाएगी। और कूलर को ना सिस्टमेटिक जमाता हूँ भाई, सामान ऐसे ना कम आता है सामान अगर मैं उल्टा सीधा रख देता हूँ तो। इस वाली बास्केट को इसके ऊपर ही रख देता हूँ। ऑल राइट, और ये है मेरी दूध वाली मशीन। हाँ दूध वाली मशीन मैंने दो खरीदी थी भाई। अच्छा एक ऊपर चलेगी है इसके, ठीक है। दूध की मशीन यहाँ आ जाएगी, ये वाली मशीन भी इसके ऊपर आ जाएगी कुछ ऐसे। और एक मोल्ड रखा हुआ ऊपर, इसको कूलर के अंदर डाल देता हूँ। सब कुछ बढ़िया हो चुका है। ये मेरी सी ओ टू गन भी रह गई यहाँ पे, इसको रख देता हूँ अपनी गाड़ी के अंदर कुछ ऐसे, ठीक है। अब भाई अपनी गाय को ले आते हैं, वो रही हमारी प्यारी प्यारी सी गाय। चल भाई अमूल काव, अमूल काव नहीं है भाई, ये तो नॉर्मल काव है। Amul cow white and black होती है। और आज के दिन ना भाई हम वो भी करने वाले हैं, एक अपने लिए घोड़े का तबेला भी बनाएंगे, उसके अंदर हम बहुत सारे घोड़े रखने वाले हैं, क्योंकि घोड़े नहीं है भाई हमारे पास। और एक ब्लैक और एक व्हाइट दोनों को एक साथ खरीदूंगा, क्योंकि पैसे की कमी नहीं है भाई। बारह, ओ भाई बारह हजार रह गए सिर्फ, ज़्यादा उड़ाने लग गया भाई मैं पैसा। ठीक है, अब अपनी गाड़ी के अंदर बैठ जाते हैं। कुत्ता भी बैठ चुका है, बहुत सही। गाड़ी स्टार्ट करते हैं। और इधर कुछ रह तो नहीं गया, रह गया होगा तो कोई नहीं भाई, इधर तो चक्कर लगते रहते हैं, बाद में ले जाऊंगा। तो निकल लेते हैं भाई यहाँ से। तो मैं पहाड़ी के ऊपर से डायरेक्ट जंप मारूंगा, मेरी गाड़ी भाई कहीं टूट टाट ना जाए और मेरे एनिमल्स मर ना जाए। नहीं मरेंगे मुझे पता भाई ये। और एक सेकंड एक सेकंड, ओ तेरी भाई मुझे एंगल चेंज करना पड़ेगा। ये देखो ट्रेलर भाई मुझे ढंग से चलाना पड़ता है, वरना ये फंस फंसा जाता है। ठीक है, अब सब कुछ बढ़िया है। इसको ना मुझे घुमा के ले जाना पड़ेगा। और भाई मेरा ना बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगने लग गया अब रेंच। ये देखो भाई यहाँ पे फ्यूल की कमी नहीं है, पानी की कमी नहीं है, फूड की कमी नहीं है, किसी भी चीज़ की कमी नहीं है। ऑल राइट, तो हम यहाँ आ चुके हैं। सबसे पहले तो भाई मेरा डॉग किधर है? आ जा मेरे डॉग, तुझे तेरा नया घर दिखा देता हूँ। शेरू तो भाई कभी भी इस घर में रहा नहीं, भाग गया वो इधर से। तो तू भाई इधर ही रही हो, तेरा फूड वगैरह कैसा है? ठीक ही है फूड तेरा। और इधर भाई मैंने तेरे खाने के लिए रखा हुआ है, सब कुछ फुल है, थोड़ा सा और डाल देता हूँ इसके अंदर। ये तो ऑलरेडी फुल है भाई। और assign dog, dog assign to the dog house, all right. और तू मुझे फॉलो करता रहे, करता रहे भाई, तू मेरे पीछे ही रहे, मुझे मजा आ रहा है, तू मेरे पीछे पीछे घूम रहा है तो। बाकी अब ना भाई जितने भी गाय हैं मेरे पास, इनको मैं इनकी जगह पे पहुंचाना शुरू कर देता हूँ। और ये वाली गाय भी गायब हो चुकी है, देखा भाई आपने, डीस्पॉन हो चुकी है। और ऐसे भाई ये मेरी तीसरी गाय है जो कि गायब हुई है यहाँ से। मतलब भाई मैं हमेशा साढ़े छः सौ, साढ़े छः सौ, मतलब अब तक भाई पंद्रह सौ, सोलह सौ डॉलर का मुझे लॉस हो चुका है। तो ठीक है, मैं ना अपनी गाय को इधर नहीं उतारने वाला, मैं थोड़ा दूर उतारूंगा, क्योंकि इधर कोई तो दिक्कत है भाई, हमेशा मेरी गाय गायब हो जाती है। ठीक है भाई, अब एक गाय की फिर से दिक्कत हो गई, मुझे फिर से लानी पड़ेगी एक गाय। कोई नहीं भाई, कोई नहीं, तू आ जा। ठीक है, ओ भाई फिर से गायब हो रही है भाई, ये क्या हो रहा है यार, ये क्या भाई, मतलब मूड खराब हो रहा है मेरा, सही बता रहा हूँ।
दो गाय गायब हो गई साथ ही साथ। ऐसे तो भाई मैं अपने डेयरी फार्म को कभी चला ही नहीं पाऊंगा। यहाँ पे आके उतारने की कोशिश करता हूँ और गाय भाई गायब हो किधर रही है? एक सेकंड, ये वाली गायब नहीं हुई, ठीक है भाई, दो गायब हो चुकी हैं, एक रह गई है, ठीक है। इसको भाई धीरे धीरे स्लोली स्लोली ले चलता हूँ इसकी जगह पे। इसको ना भाई मैं दोनों वाइट गाय के बीच में रखने वाला हूँ। और आजा आजा मेरी गाय, दूसरा दरवाज़ा बंद, ठीक है, तू इसी के अंदर रह। और मेरा डॉगी भी फंस चुका है इसके अंदर, लेकिन ये शायद निकल के आ जाएगा। और बारिश शुरू हो चुकी है भाई, जो कि बहुत ही घटिया मौसम है इस गेम का। इतनी ज़्यादा बारिश पता नहीं क्यों होती है इधर। और ये वाली गाय भी गायब हो चुकी है भाई, देख रहे हो। मतलब मैं चार गाय खरीद के लाया था साढ़े छः सौ डॉलर की एक, तीन गाय गायब हो चुकी है, सिर्फ एक गाय है जो गायब नहीं हुई है। मतलब भैया मैं करूँ क्या, मतलब यार मैं बर्बाद हो चुका हूँ इन गाय के चक्कर में। इतने ज़्यादा पैसे भाई मेरे वेस्ट होते हैं भाई। ये गेम का इतना गंदा ग्लिच है, जबकि इसका अपडेट आया कुछ दिन पहले ही गेम का नया, फिर भी भाई इन्होंने ये ग्लिच ठीक नहीं किया। पता नहीं यार क्या चाह रहे हैं भाई ये लोग। ऐसे तो भाई मैं खेलना छोड़ दूंगा इस गेम को। मतलब यार हम इतनी मेहनत कर रहे हैं भाई, पैसे, चलो अब तो भाई पैसे की दिक्कत नहीं है, अब तो मैंने बहुत ज़्यादा पैसा कमा लिया, लेकिन जब थी भाई तब भी मेरी गाय गायब हुई थी, बता नहीं सकता। मेरी डेयरी भाई इसलिए इनकम्प्लीट है, इतने दिन हो गए, ये डॉग आ चुका है यहाँ पे। मेरी डेयरी भाई इसलिए इनकम्प्लीट है क्योंकि मेरी चीज़ें ऐसे ही गायब होती रहती हैं। बाकी इसके अंदर क्या है, दूध की मशीनें हैं, बास्केट है, ठीक है, इनका तो आगे ही काम है। यार कुत्ता कितना अच्छा लगता है भाई बैठा हुआ। और आज ना भाई मैं एक और नई गाड़ी खरीदने वाला हूँ, और वो गाड़ी भाई मुझे देखनी है कि कैसी होगी। और पाइनएप्पल भी भाई मस्त हो रहे हैं, ये देखो काफ़ी पाइनएप्पल है। और एक सेकंड, एक सेकंड, बास्केट के अंदर इनको कलेक्ट करने की कोशिश करता हूँ। चालीस वाली बास्केट कौन सी है मेरी, ये रही, ठीक है। तो देखते हैं भाई इसके अंदर ये, ओ सही है भाई, सही है। कमेंट पढ़ने में भाई यही फ़ायदा है, मुझे भाई नए मस्त मस्त सजेशन मिलते रहते हैं। ये देखो बास्केट के अंदर फ्रूट इकट्ठे होते हैं, तो भाई काफ़ी ज़्यादा ईजी रहता है। कूलर के अंदर से चौबीस आते हैं, इसके अंदर चालीस आते हैं, मतलब भाई बल्ले बल्ले हो गई। और इसी के साथ भाई चालीस के चालीस पाइनएप्पल इकट्ठे हो चुके हैं, फोर्टी वन मतलब चालीस हो चुके हैं, एक रह गया है सिर्फ। कोई नहीं भाई, कोई नहीं, इस वाली बास्केट को तो मैं नीचे रख देता हूँ। मुझे एक टेबल और बनानी पड़ेगी क्योंकि भाई ये भर चुकी है। और ये सीड की टेबल है तो इसको यहाँ रख देते हैं। ये भाई मेरे पाइनएप्पल के सीड हैं, तो बच्चे कुछ खेत के अंदर पाइनएप्पल के सीड में उगा देता हूँ ना लगे हाथ, ठीक है। इसके अंदर, इसके अंदर, इसके अंदर, इसके अंदर, ठीक है। जहाँ जहाँ भाई मैंने प्लांट तोड़ दिए ना, मैं वहाँ वहाँ इसके सीड लगा रहा हूँ, जैसे कि ये वाली जगह पे और ये वाली जगह पे, ठीक है। काफ़ी सीड है भाई इसके अंदर, और यहाँ और यहाँ, ठीक है भाई। सीड खत्म हो चुके हैं और सब जगह लग भी चुके हैं, बढ़िया। ये भी उग जाएंगे थोड़ी बहुत देर में। तब तक ऐसा करता हूँ, एक और मेरी बास्केट थी ना, किधर है, एक और बास्केट वो रखी हुई, तो उसको भी उतार के यही रख देता हूँ क्योंकि इसके अंदर ग्रेप के सीड हैं, मतलब अंगूर की खेती भी हम शुरू करेंगे ना बहुत जल्दी, तो उसके सीड मैं ऑलरेडी लेके आ चुका हूँ। जब भी भाई मैं यहाँ पे खेत बनाऊंगा ना नए, तो अंगूर यहाँ पे आ जाएंगे। फिलहाल तो ये पाइनएप्पल है तो इसको इस बास्केट के ऊपर रख देता हूँ क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे पाइनएप्पल है पहले से। अब सिर्फ भाई दूध की दो मशीनें रह गई हैं और ब्लू मोल्ड रह गया है, और बारिश भाई बंद हो चुकी है इसी के साथ, ठीक है। तो इस वाली मशीन को मुझे लगा देना चाहिए यहाँ पे, यहाँ पे लगा देता हूँ ऐसे, ठीक है। ये लास्ट वाली मशीन है भाई, इसको लगा देता हूँ मैं बिल्कुल यहाँ एंड पे। और भाई मुझे ना यहाँ से निकलने में दिक्कत नहीं होनी चाहिए, मेन चीज़ ये है। बाकी यहाँ पे थोड़े बहुत चीज़ भी बन के रेडी हाँ हो चुके हैं, तो ठीक है, इनको यहाँ से भाई मैं निकाल देता हूँ। थोड़ी नई जगह मिलनी चाहिए मुझे चीज़ के लिए। ठीक है भाई चलो बढ़िया, थोड़ा कम ही चीज़ है लेकिन सारा का सारा ब्लू मोल्ड है। और तीनों की तीनों भाई मेरी कैन ऑलरेडी फुल है, तो सारे के सारे दूध को ना भाई मैं बर्तन के अंदर डाल देता हूँ, क्योंकि मुझे और भी ज़्यादा दूध निकालना है अभी। ये वाली कैन खाली हो चुकी है, अब बारी है दूसरी कैन की। चलो बढ़िया भाई, ये वाली कैन भी शायद खाली नहीं, इसके अंदर सात लीटर है अभी भी। और जितनी भी गाय है ना भाई उनसे ही फिलहाल तो दूध ले लेता हूँ मैं, मेरे पास तीन गाय अभी भी है, तो तीन गाय से भी भाई मुझे 42 लीटर दूध मिल जाएगा। ठीक है, इस वाली गाय से मिल गया मुझे 14 लीटर, इस वाली से भी 14 लीटर मिल जाएगा, उस वाली से भी 14 लीटर मिल जाएगा। मतलब भाई एक कैन फुल हो जाएगी तीन गाय से, और मेरे पास होंगी छह गाय। मतलब मैं दिन का भाई 84 लीटर दूध ले सकता हूँ। और 84 इंटू टू भाई, क्योंकि सुबह शाम दो टाइम दूध देती है ये, इससे भी ले लेता हूँ दूध। और फूड वगैरह देख लेता हूँ, फूड ठीक है इनका, तो टेंशन नहीं लेनी मुझे। ठीक है भाई, ठीक है, चलो बयालीस लीटर हो चुका है ना, तो इसको निकाल के यहाँ रख देता हूँ। और ये भाई मुझे बहुत पीछा कर रहा है मेरा, तो इसको बोल देता हूँ तू निकल यहाँ से। भाई हर बार आगे आ जाता तो इधर उधर निकलने में दिक्कत आ रही है मुझे। और रात भी भाई बहुत जल्दी होने वाली है, तो मुझे सोना भी पड़ेगा। फिलहाल तो मैं देख लेता हूँ मेरे पिक्स थोड़े बहुत बड़े हुए हैं या फिर नहीं हुए। उनको मारने के लिए मैं एक नई मशीन तो ले आया हूँ, लेकिन अभी यार ये इतने बड़े नहीं हुए, अभी थोड़े से बड़े ये और होंगे। एक बार देख लेता हूँ, हाँ थोड़े से बड़े और होंगे, क्योंकि अभी इनको मारा तो मैंने 24 पीसेस देंगे ये, लेकिन मैंने इनको थोड़ा और बड़ा करके मारा तो भाई 26 देंगे, दो पीस का सीधा फायदा होगा। बाकी ये वाला पिग भाई पता नहीं क्यों ही मर गया था शुरुआत में ही, मैंने कुछ किया तो है नहीं। फूड भी देखो फुल है, मैं हर बार इनको फिल करता रहता हूँ। देखो सारा का सारा फूड फुल है। और पानी भी दिखा देता हूँ, पानी की सप्लाई, पानी की सप्लाई भी फुल है भाई, ये देखो सब कुछ सही है। अब ना भाई मैं ऐसा करता हूँ, एक हॉर्स का रेंज बना लेता हूँ। और अबे यार भाई ये निकलने नहीं देता, ये देखो यही दिक्कत है। बाकी मुझे कोई ऐसी लोकेशन चाहिए जहाँ पे भाई मेरे घोड़े आराम से रहें और मेरा जो स्पेस है भाई वो भी बचा रहे। तो मैं सोच रहा हूँ थोड़ा ना दूर बनाऊँ इस वाले एरिया से, और ये वाली जगह भाई मुझे तोड़नी पड़ेगी। फिलहाल तो भाई रात हो गई है बहुत ज़्यादा, तो मैं अपना स्लीपिंग बैग लेके आता हूँ और मैं सो जाऊँगा उधर ही। बाकी का काम भाई मैं अगले दिन करने वाला हूँ। तो गुड मॉर्निंग गाइस, अगला दिन हो चुका है और भाई आज है इस पुरानी सी बिल्डिंग के टूटने का दिन। तो सबसे पहले भाई मुझे तोड़नी पड़ेगी इसकी छत तोड़नी या फिर ये तोड़ने है। यार ये मेटल के पीसेस लगे हुए हैं, मेटल नहीं लकड़ियाँ ही हैं, तो ये पहले इसका फ्रेम मुझे तोड़ना पड़ेगा। दरवाजे जाओ यहाँ से, और ये गई पूरी बिल्डिंग। सही है भाई, बहुत ज़्यादा आसानी से टूट गई क्योंकि बहुत ज़्यादा कमज़ोर और पुरानी जगह थी ये। और अब भाई इसका मुझे फ्लोर भी तोड़ना है, तो तोड़ देता हूँ मैं। कोई चीज़ रह तो नहीं गई, नहीं यार ये पीछे एक शेड जैसी चीज़ रह गई है, तो इसको भी मैं तोड़ दूंगा। सब कुछ भाई टूट चुका है, सब कुछ गायब हो चुका है, ये बस रह गई है एक पुरानी सी जगह है, इसको भी तोड़ देते हैं।
ये भी गायब, ठीक है। यहीं पे भाई मैं अपने हॉर्स का अस्तबल बनाने वाला हूँ। ये कुआँ रह गया भाई, इस कुएं को भी तोड़ ही देता हूँ यार, इसका कोई काम नहीं है, क्योंकि पानी के लिए भाई बहुत सारी चीज़ें मैं बनाने वाला हूँ। इधर एक विंड मिल और ऑटोमेटिक फीडर भी बनाऊंगा अपने घोड़ों के लिए। फिलहाल तो अपने स्लीपिंग बैग को इधर रख लेता हूँ और मुझे जाना है डायरी के अंदर। इधर भाई घोड़ा बनाने के लिए एक पूरा का पूरा अपने आप आ जाता है। ये देखो भाई काफ़ी ज़्यादा ये बड़ा है और इसको मैं लगाने वाला हूँ। यार थोड़े से ना पेड़ है पीछे, तो एक सेकंड एक सेकंड, स्लीपिंग बैग मैंने भाई इधर रख रखा है, इसको मुझे हटाना पड़ेगा। ऑल राइट, तो भाई ये वाला एरिया पूरा घोड़ों को डेडिकेटेड है, तो यहाँ पे भाई मेरे घोड़े आराम से रहेंगे। तो ठीक है, एक बार ब्लूप्रिंट लगा के देख लेते हैं। ये हमारे रेंज से काफ़ी दूर भी है और काफ़ी ज़्यादा ये भाई मस्त भी लग रहा है। मतलब थोड़ा भाई घोड़ों का मामला है तो मुझे दूर ही रखना था, इनको भाई मैं उधर नहीं लेके आने वाला था। ठीक है, काफ़ी ज़्यादा भाई ये मस्त लग रहा है। और ठीक है, यहाँ पे अब मुझे सप्लाई के लिए दो तीन चीज़ें और बनानी पड़ेंगी, जैसे कि ऑटोमेटिक फीडर और एक विंड मिल। फिलहाल चार मेटल लगेंगे इसके अंदर, सौ वुड के प्लैंक लगेंगे। तो वुड के प्लैंक भी भाई मुझे खरीदने पड़ेंगे अब बहुत सारे, लेकिन उससे पहले भाई मैं एक ऑटोमेटिक फीडर लगा देता हूँ और उसको लगाने वाला हूँ मैं, आई थिंक भाई ये यहाँ पे ज़्यादा सही लगेगा, तो इधर लगाऊँ या फिर चलो लगा के देख लेते हैं एक बार ब्लूप्रिंट। ठीक लग रहा है भाई, सेपरेट है कोई नहीं। पर एक भाई मुझे विंड मिल भी लगानी होगी, उसका पंखा मुझे करना पड़ेगा अपने रेंच की तरफ। ठीक है चलो ये भी लग चुकी है और ये भी काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है। थोड़ा सा पीछे लग गई है लेकिन ठीक है भाई, दूर से क्या ही पता चलेगा किसी को। अब ना मुझे भाई फूड के कुछ वो भी बनाने पड़ेंगे जिनके अंदर भाई मेरे घोड़े खाना खाएंगे। लाइट स्विच, ओह लाइट स्विच भी भाई ऐड हो चुका है, पहले नहीं था। टू आई थिंक ठीक है, और टू ही भाई मैं पानी के वो बना देता हूँ, वाटर बॉल। तो पहला आ जाएगा इधर और दूसरा आ जाएगा थोड़ी दूरी पर। ठीक है, एक दो और लगा देता हूँ, चलो तीन तीन नहीं नहीं दो ही काफी है आई थिंक, क्योंकि एक के अंदर भाई सोलह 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 चौक चौसठ, चौसठ भाई इनके अंदर प्लैंक्स चाहिए, सौ इसके अंदर प्लैंक्स चाहिए, मेटल चाहिए चार। मतलब भाई मैंने बहुत ज्यादा काम बढ़ा लिया खुद के ऊपर, तो मुझे एक नई गाड़ी अभी खरीद लेनी चाहिए। तो मैं ना भाई एक नई गाड़ी खरीदने जा रहा हूँ और पैसा देख लेता हूँ, अभी भी बारह हज़ार डॉलर है। तो मैं एक नई गाड़ी खरीदूंगा उधर से ही, उधर से ही भाई मैं हार्डवेयर स्टोर जाऊँगा, प्लैंक्स वगैरह खरीदूंगा और मेटल खरीदूंगा, और तो भाई मुझे कुछ नहीं खरीदना, ये सब चीज़ों से ही काम चल जाएगा। लास्ट में मुझे घोड़े खरीदने होंगे और उसके लिए भाई मुझे पैसा चाहिए होगा ठीक ठाक, क्योंकि एक मैं ब्लैक घोड़ा खरीदने वाला हूँ और एक मैं खरीदूंगा व्हाइट घोड़ा। दो घोड़े एक साथ खरीदूंगा और आई थिंक पाँच पाँच हज़ार के दोनों आए भी तो दस हज़ार चाहिए। और अभी भाई सिर्फ बारह हज़ार रह गए हैं, तो मुझे पिक्स को मार के बेचूंगा ना तो काफ़ी पैसा आ जाएगा, तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, पैसा बहुत आ जाएगा हमारे पास। फिलहाल तो मुझे गाड़ी कौन सी खरीदनी है एक बार देख लेता हूँ। सारी गाड़ियाँ हैं, ये वाली गाड़ी ना थोड़ी नई है और ये भाई मैंने कभी नहीं चलाई, तो मैं इसी को बाई करने वाला था और ये आ चुकी है भाई। ठीक है, ये देखो भाई ये कितनी ज्यादा छोटी है यार, लेकिन काफी ज्यादा प्यारी सी लग रही है यार ये। और इसकी कैपेसिटी भी भाई मुझे लग रहा है कि इसके अंदर काफी चीजें आ जाएंगी। तो एक बार ना मैं इसका कलर देख लेता हूँ, छोटी सी है तो मैं इसको लाल करूँ या फिर कौन सा कलर इसके ऊपर सूट करेगा। ग्रीन, रेड तो आई थिंक है मेरे पास, तो मैं इसके ऊपर ब्लू भी है, ये वाला भी है, ये पर्पल नहीं है मेरे पास, तो मैं ना भाई पर्पल कलर की इसको ले लेता हूँ। थोड़ा सा और देख लेते हैं, हाँ ठीक है पर्पल ले लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा ये मस्त लग रही है। ओ भाई कितनी ज़्यादा प्यारी लग रही है यार ये। और इसके अंदर भाई सौ से ज़्यादा प्लैंक्स आ जाएंगे क्या? सौ से ज़्यादा प्लैंक इसके अंदर कैसे आएंगे? ये बहुत ही ज़्यादा छोटी है, लेकिन भाई इसकी कैपेसिटी पे धोखा मत खाना, ये एक गाय को ला सकती है, एक नहीं शायद दो गाय को ला सकती है ये। और मतलब छोटी सी है लेकिन भाई काफ़ी ज़्यादा कमाल की चीज़ है ये। तो ठीक है सौ प्लैंक्स देखता हूँ भाई, मैं कोशिश करता हूँ क्या पता आ जाए, नहीं आए तो भाई मुझे दो चक्कर लगाने पड़ेंगे। यार इसको चलाना काफ़ी ज़्यादा सही क्यों है, और इसके अंदर स्पीड भाई बहुत ज़्यादा है। ये देखो इसका पिकअप देखो भाई, और इसका कंट्रोल भी भाई सही है, ये कहीं से भी मुड़ जाती है। आज तक मैंने ये गाड़ी क्यों नहीं खरीदी भाई, ये मेरी फेवरेट हो चुकी है। अब से भाई मैं इसी को हर चीज़ में यूज़ करने वाला हूँ। तो ठीक है इसका ट्रंक मैंने खोल दिया। अब भाई मुझे बहुत सारे प्लैंक खरीदने हैं, और क्या खरीदना भाई, बहुत सारे प्लैंक और मेटल खरीदना है। वन टू थ्री तो मेटल खरीदना है और एक दस का स्टैक भी खरीदना है, ठीक है। इसके अलावा तो भाई कुछ भी नहीं खरीदना। तो प्लैंक भाई ऐड करना शुरू कर देते हैं बहुत सारे। ठीक है भाई मैंने बत्तीस स्टैक खरीद लिया है, बत्तीस का तो कोई काम नहीं है। तो मैं ना भाई तीस स्टैक खरीद लेता हूँ, तीस यानी कि तीस नहीं, तीस तो ज़्यादा हो जाएंगे, आई थिंक पच्चीस स्टैक काफ़ी होंगे। पच्चीस ये है और दो मेटल है, तो ठीक है मैं चेकआउट कर लेता हूँ। और देखना ये है कि भाई ये गाड़ी के अंदर फिट होएंगे या फिर नहीं होएंगे। मुझे तो लग रहा है भाई मैं कर दूंगा फिट, क्योंकि मैं भाई सामान रखने में थोड़ा उस्ताद हो चुका हूँ। और एक तो ये दिक्कत है भाई इसमें ना बैठने की ये जगह दिख रही है ना आपको, इसकी वजह से थोड़ा सामान इसके अंदर कम आता। नहीं भाई इसके अंदर नहीं आ पाएंगे स्टैक, ऊपर तो आ ही नहीं सकते। पच्चीस तो यार आने चाहिए भाई, बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, ठीक से लगाना पड़ेगा। ठीक है चलो लगाना शुरू कर देते हैं। और भाई कैलकुलेशन में गड़बड़ हो चुकी है, क्योंकि इसमें ना भाई तीन से ज़्यादा लगातार स्टैक आ नहीं सकते गाड़ी में। तो ये देखो, क्योंकि इसमें ना भाई बैठने वाली जगह है ना, उसकी वजह से हम रख नहीं सकते, और चार से ज़्यादा हाइट की चीज़ें हम रख नहीं पाएंगे इसके अंदर। और बारह भाई स्टैक आ पाए हैं, और बारह अट्ठे होते हैं नाइन्टी सिक्स, मतलब भाई हम नाइन्टी सिक्स प्लैंक ही ले जा पा रहे हैं। और काफ़ी ज़्यादा प्लैंक भाई इधर ही रह गए, तो मेरा भाई थोड़ा सा दिल टूट गया। मैं सोच रहा था भाई सारी चीज़ें एक बार में आ जाएंगी तो सही रहेगा। और ये देखो भाई, ये देखो इसके ऊपर ये वाला स्टैक भी नहीं आ पा रहा है, क्योंकि ओ आ सकता है भाई, आ सकता है। मैं फालतू में बुराई करने लग जाता हूँ गाड़ी की। गाड़ी के अंदर कोई कमी नहीं है, थोड़ी छोटी है लेकिन काफ़ी ज़्यादा भाई मज़ेदार लग रही है मुझे तो ये। तो अपना मेटल तो भाई मैं इसी के ऊपर रखता चला जाता हूँ, और मेटल की हाइट है काफ़ी ऊपर तक। यार एक दो और आ जाते ना सही रहता है। ये देखो भाई इससे ज़्यादा मैं ऊपर हाइट पे नहीं रख पाऊंगा, तो मुझे एक चक्कर और लगाना पड़ जाएगा। कोई नहीं भाई वो तो लगा लेंगे, फिलहाल तो अपनी गाड़ी को लेकर निकल पड़ते हैं। और इसके अंदर स्पीड इतनी ज़्यादा है ना कि दो चक्कर करना कोई बड़ी बात नहीं है, इससे कर लेंगे हम बहुत जल्दी जल्दी। ये देखो भाई कंट्रोल करना थोड़ा सा मुश्किल हो रहा है, क्योंकि स्पीड भाई मानना पड़ेगा फोर्टी थ्री और फोर्टी जा रही है भाई, लेकिन तेज़ बहुत लग रही है ये। यार स्पीड लिमिट लगा के देते हैं क्या ये गाड़ियों पे, क्योंकि देखो फोर्टी थ्री से ऊपर जा ही नहीं रही है। मैं कितनी कोशिश कर रहा हूँ लेकिन ये नहीं जा रही है फोर्टी थ्री से ऊपर। कोई नहीं कोई नहीं भाई, जितना हो सकता है उतना तो हम इसको तेज़ भगाएंगे ही।
और यहाँ पे भाई सारा का सारा सामान मुझे अनलोड करना है। अनलोड नहीं कर रहा मैं, ऐसा करता हूँ साथ के साथ इसके अंदर डालता जाता हूँ। मेटल अभी मैं नहीं लगा रहा, मेटल तो इसके ऊपर ही रखे रहने देते हैं। एक बार फिर से चलते हैं भाई हार्डवेयर स्टोर की तरफ। मैं बच्चे कुछ प्लैंक भी ले आता हूँ अपनी गाड़ी में।
तो ऑलरेडी गाइस मैं आ चुका हूँ बच्चे कुछ प्लैंक्स को लोड करके। अब बस भाई मुझे घोड़ों का अस्तबल बनाना है, कंप्लीट करना है। उसके बाद भाई दो घोड़े खरीदेंगे, लेकिन उससे पहले भाई जितने भी पिक्स है ना उनको बेचना है। और पिक्स को बेचना भाई इतना भी आसान नहीं होने वाला, क्योंकि बहुत ज़्यादा भाई मजदूरी लगने वाली है उनके अंदर। और एक सेकंड एक सेकंड भाई मैं मेटल कम लेके आ चुका हूँ, क्योंकि ये देखो इसके अंदर 50 कंक्रीट और 125 मेटल तो भाई फीडर के अंदर ही लगेगा। मैं बस भाई विंड मिल के हिसाब से मेटल लेके आ चुका हूँ, लेकिन पहले भाई मैं ऐसा करता हूँ फीडर के अंदर मेटल लगा देता हूँ। मैं विंड मिल के अंदर मेटल बाद में लगाऊंगा, मतलब पानी की व्यवस्था तो मैं कर दूंगा बाद में, फूड की व्यवस्था होनी चाहिए पहले। और इनको कंप्लीट कर लेते हैं। इसके अंदर मुझे कंक्रीट डालना है यार, तो कंक्रीट तो मेरे रैंच में काफ़ी ज़्यादा पड़ा हुआ है। और इनको भी कंप्लीट कर देते हैं। ये भाई फीडर भी बन चुके हैं, ये लास्ट वाला रह गया, ये भी कंप्लीट हो जाएगा। और बचे कुछ प्लैंक्स डाल देता हूँ मैं अपने इस घोड़े के। यार इसके अंदर क्यों नहीं डल रहे? इसके अंदर आई थिंक गेट से ही डलेंगे। आ, अच्छा अच्छा सौ प्लैंक्स इसके अंदर ऑलरेडी डल चुके हैं, मुझे बस चार मेटल लगाने इसके अंदर। ठीक है, कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं। तो प्लैंक्स का काम खत्म, तो प्लैंक्स को तो लोड कर देता हूँ। और मेटल भाई मेरे ना इधर उधर ही पड़े रहते हैं, मेरे मीट फैक्ट्री के अंदर आई थिंक मेटल पड़े हुए हैं, तो मैं वहाँ से ले आता हूँ मेटल। तो कोई नहीं, अपनी गाड़ी को दरी खड़ा कर देता हूँ। इधर से ना मुझे कंक्रीट और मेटल दोनों चीज़ें ले जानी है। कंक्रीट का भाई ये बीस का स्टैक है यार, मुझे पचास का स्टैक चाहिए। आई थिंक पचास स्टैक लगने वाला मेरे उसके अंदर। ये दस और ये भी दस यार। और भी कंक्रीट कहीं पड़ा हुआ है क्या? कंक्रीट कंक्रीट यार, कंक्रीट तो शायद मुझे ख़रीद के लाना ही पड़ेगा भाई। दस बीस है ये, और वो कितने का स्टैक है? ये है बीस का यार, सिर्फ चालीस कंक्रीट है मेरे पास। मुझे जाना ही पड़ेगा भाई उधर हार्डवेयर स्टोर, भाई मुझे फिर से जाना ही पड़ेगा, बिना जाए काम नहीं चलेगा। तो कोई नहीं भाई, ऐसा करता हूँ एक चक्कर मैं और मार के आ जाता हूँ हार्डवेयर स्टोर का, और बची कुची जो भी चीज़ है ना भाई उनको मैं ले आऊँगा। डेढ़ सौ मेटल भी ले आऊँगा लगे हाथ, मेटल का काम भी खत्म हो जाएगा। और जितने भी भाई ये लकड़ियाँ हैं ना एक्स्ट्रा, इनको मैं इधर ही पटक देता हूँ, इनका अभी यूज़ नहीं है, इनका कहीं और यूज़ आएगा तब मैं इनको यूज़ कर लूँगा। ठीक है चलो इसी वाली गाड़ी को लेकर निकल पड़ता हूँ फिर से मैं हार्डवेयर स्टोर की तरफ। इधर से भाई मुझे खरीदना है एक कंक्रीट का पैकेट पूरा, और वन टू थ्री और एक दस वाला भी खरीद लेता हूँ, और एक कंक्रीट खरीद लेता हूँ। इसके अलावा भाई मुझे कुछ और चीज़ें नहीं खरीदनी। अठारह सौ पचास फिर से जा चुके, सात हज़ार डॉलर रह गए तुम्हारे भाई के पास। सब कुछ उड़ा दिया भाई मैंने, सब कुछ उड़ा दिया, मतलब जितना भी पैसा था भाई सब कुछ उड़ा दिया। चलो कोई नहीं भाई, वो तो अभी पिक्स को मार के बेचेंगे ना तो बहुत ज़्यादा हमें प्रॉफिट होने वाला है। फिलहाल तो भाई जितना भी मेटल है मैं लोड कर देता हूँ, और एक स्टैक भाई मेरा प्लैंक का भी रह गया था, तो चलो इसको तो इधर ही पड़े रहने देते हैं, इसको मैं बाद में ले जाऊँगा। और मैं ना भाई आज पिक्स को मारने वाला हूँ, तो मुझे और कूलर्स की शायद ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि मेरे पास तीस कूलर है और तीस कूलर से भाई काम नहीं चलेगा मुझे लग रहा है। तो मैं ऐसा करता हूँ पाँच कूलर और खरीद लेता हूँ अपने लिए। One two three four five, five cooler और खरीद लेता हूँ, चार सौ अस्सी डॉलर। इनको भी भाई लोड कर लेते हैं फटाफट से। और ये देखो भाई एक भालू की लाश यहाँ पे पहले से पड़ी हुई है, किधर पड़ी हुई है, उधर पड़ी हुई है, ये देखो। और एक भालू ये देखो आ चुका है। इसको मारने के लिए बस मुझे कुछ नहीं करना, इसके मत्थे पे गोली मारनी है। और एक सेकंड, एक सेकंड, गया गया, आजा आजा आजा। जाली के बाहर एक तो गोली चलती नहीं है। और ठीक है, ओ पड़ गई भाई, पड़ गई, ओ पड़ गई फिर से, निकल बे, तुम्हारे भाई का निशाना देखो। बाकी कूलर्स को भाई लोड कर लेता हूँ। ठीक है चलो सब कुछ लोड हो चुका है, अब निकल लेते हैं रेंज की तरफ। भाई हर बार ऐसा लगता है हार्डवेयर स्टोर का अब मुझे चक्कर नहीं लगाना, अब मुझे चक्कर नहीं लगाना, लेकिन हर बार भाई मुझे चक्कर लगाना पड़ता है। और एक बार ना बर्गर शॉप पे जाके भी मैं प्राइस देख लेता हूँ कि आज पोर्क का प्राइस क्या चल रहा है, क्योंकि आज ढेर सारा पोर्क मुझे बेचना है। अगर आज कम चल रहा होगा ना तो मैं सो जाऊंगा, और अगर बढ़िया चल रहा होगा तो आज के दिन ही भाई सारा का सारा पोर्क मुझे बेचना होगा। और इसके अंदर भाई तीस कूलर आ जाएंगे क्या, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ इसी गाड़ी के अंदर मैं सारा का सारा पोर्क आज डिलीवर कर दूँ, क्योंकि भाई ये वाली गाड़ी मुझे पसंद आ चुकी है बहुत ज़्यादा। और आज चल रहा भाई कर्ड चिकन वाइल्ड मीट, आज पोर्क का डबल नहीं चल रहा है, तो मुझे सोना पड़ेगा, अगले दिन आना पड़ेगा इधर, क्योंकि अगले दिन भाई बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी है कि पोर्क का प्राइस डबल या फिर वन इंटू फोर मिनिमम तो हो ही जाएगा, और मैक्सिमम टू है, वन पॉइंट एट या वन पॉइंट सेवन भी होता है ना तो भाई तगड़ा प्रॉफिट होता है, तगड़ा, मतलब भाई बीस हज़ार के लगभग तीस पैंतीस हज़ार मिलते हैं, बहुत ज़्यादा मज़ा आ जाता है फिर तो। और अब भाई टाइम आ चुका है हमारी विंड मिल और हमारे ऑटोमेटिक फीडर को कंप्लीट करने का। तो ठीक है पहले शुरुआत करते हैं ऑटोमेटिक फीडर से। ये कंप्लीट हो चुका है, ठीक है, इसको मैं फुल भी कर देता हूँ, ठीक है, और सारा का सारा फूड डिस्ट्रीब्यूट भी कर देता हूँ। ये देखो इसके अंदर फूड आ चुका है, बढ़िया, दस दस आ चुका है, लेकिन ठीक है। और अब बारी है भाई विंड मिल की, तो पचास का स्टैक और पचास का स्टैक और पचास का स्टैक, ये भी कंप्लीट हो चुका है, ये भी भर देगा इसको। और अब मेरे पास काफ़ी ज़्यादा मेटल बचे हुए हैं, तो मेरा घोड़े का ये भी तो रह गया भाई, इसके अंदर भी मुझे मेटल डालना है। तो एक सेकंड, एक सेकंड, ये भी कंप्लीट हो चुका है, चलो बढ़िया। और ये काफ़ी ज़्यादा भाई बड़ा बन जाता है एक बार में ही, इसके अंदर मेरे दो घोड़े तो आराम से रह लेंगे, और फूड की भी टेंशन नहीं लेनी, फूड और पानी की टेंशन नहीं लेनी। ये काफ़ी ज़्यादा मस्त लग रहा है देखने में, बहुत सही भाई, बहुत सही। और आज का दिन भाई इतना कोई खास नहीं है, आज प्राइस बढ़िया नहीं चल रहा है, और इसको भी तोड़ देता हूँ, ठीक है। आज का प्राइस बढ़िया नहीं चल रहा है तो मुझे सोना पड़ेगा। साढ़े सात बज चुके हैं, तो आठ बजने का मुझे वेट करना है। और एक बार देख लेता हूँ मेरे पिग्स कैसे हैं, ये जिंदा है भाई अभी। और अब भाई ये फुल साइज पे जा चुके हैं, ये देखो भाई, एक आधी ऐसा पिग होगा जो अपने फुल साइज पे नहीं गया होगा, लेकिन मोस्ट ऑफ दी पिग भाई जा चुके हैं फुल साइज पे।
और इनको भी भाई मैं फुल करके रखता हूँ, क्योंकि भाई मेरे पिग ना अपने आप नहीं मरने चाहिए, मैं उनको खुद मारने वाला हूँ आज। मैसेकर मचाऊंगा भाई, पिग्स मैसेकर, बहुत ज़्यादा पिग्स को मारने वाला हूँ आज मैं। तो अभी तो भाई सो जाते हैं, अगले दिन काम करना है मुझे, बहुत ज़्यादा काम करना है, मतलब भाई हद से ज़्यादा काम करना है। पिग्स को मारना है और उनका मीट भाई अपनी गाड़ियों के अंदर लोड करना है। पहले तो भाई मैं ऐसा करता हूँ, सारे के सारे कूलर ना इस वाली गाड़ी के अंदर जमाना शुरू कर देता हूँ, क्योंकि सारा मीट ना भाई इसी के अंदर आने वाला है। और मेरा जितना भी मेटल है ना उसको मैं इधर रख देता हूँ। भाई ये मेरा स्टोर रूम है यार, मुझे स्टोर रूम बनाने के लिए मत कहा करो भाई तुम इतना ज़्यादा, क्योंकि भाई देखो मेरे पास जगह नहीं होती सामान रखने की, तो मैं स्टोर रूम बनाता। हाँ वो बात अलग है भाई, थोड़ा स्टोर रूम अच्छा लगेगा, लेकिन यार अभी ना मुझे बहुत ज़्यादा फैला हुआ है मेरा ये रैंच। मैं इसको भाई एकदम वो कर लूँगा ना, स्टैब्लिश एकदम बढ़िया कर लूँगा, उसके बाद ही भाई मैं आगे कुछ चीज़ें बनाऊंगा। तो अभी थोड़े टाइम के लिए डिले करते हैं स्टोर रूम वाला आइडिया, फिर कभी बनाएंगे। फिलहाल तो भाई मुझे सारे के सारे कूलर, यार रात हो चुकी है, सो जाऊँ क्या मैं इधर? सो ही जाते हैं भाई, रात के टाइम काम करना अच्छा नहीं लगता। और भाई मैंने ट्यूबलाइट भी नहीं लगाई एक भी, क्योंकि मैं बहुत ज़्यादा आलसी हूँ, दिन की रोशनी में करेंगे काम। ठीक है भाई गुड मॉर्निंग हो चुकी है और गाड़ी की लाइट देखो भाई यहाँ तक आ रही है। तो एक सेकंड, सबसे पहले लाइट ऑफ कर देते हैं और जितने भी कूलर है ना भाई इनको हटा के ढंग से जमाना शुरू करना है मुझे, ढंग से। और इस वाली गाड़ी के अंदर भाई मुझे कूलर को जमाने में दिक्कत आने वाली है, क्योंकि ये इतनी बड़ी, एक सेकंड एक सेकंड, इससे अगर मैं ट्रॉली अटैच कर लूँ वो वाली, हाँ भाई ट्रॉली अटैच करके ले ही आता हूँ। कौन सी, एक दो ट्रॉली है मेरे पास, हाँ वो रही छोटी वाली ट्रॉली अटैच कर लेता हूँ उसको भाई ये आराम से खींच भी लेगी क्योंकि इसके अंदर पावर है भाई। ठीक है भाई ये अटैच हो चुकी है, इसके अंदर मैं ढेर सारे कूलर्स को जमा दूंगा। और अब हटना भाई कुत्ते मेरे, यार ये ना चढ़ नहीं पाती भाई, ये दिक्कत है। अटक गई अटक गई अटक गई। इसके लिए ना रैंप चाहिए मुझे। मैं ना भाई बीच की सीढ़ियों को तोड़ने वाला हूँ। टूट जा, ठीक है। इसकी जगह पे ना भाई मैं रैंप ही लगाने वाला हूँ, क्योंकि रैंप भाई ज़्यादा यूज़फुल चीज़ है। और रैंप बनाने के लिए भाई मुझे किधर जाना है, ये रही भाई रैंप, ठीक है। ये रैंप भाई ज़्यादा सही रहेगी, इससे ना भाई गाड़ी वगैरह चढ़ने में थोड़ी आसानी रहेगी। इसके अंदर भाई छः प्लैंक जाने थे, जा चुके हैं। और अब भाई मुझे ना इसके ऊपर ब्लैक पेंट भी करना है। मेरा ब्लैक पेंट किधर है? ब्लैक पेंट की तो कमी नहीं है, काफ़ी ब्लैक पेंट है। एक सेकंड एक सेकंड, इस वाले को उठाता हूँ, इसके अंदर सिर्फ एक ही बचा है और ये हो चुका है इसके ऊपर। बढ़िया भाई, अब मेरी गाड़ी आराम से चढ़ जाएगी इसके ऊपर। ये देखो भाई आराम से चढ़ गई। अब भाई सारे के सारे कूलर ना मैं इसके ऊपर पहले तो जमा देता हूँ। ऑलराइट गाइस, सारे के सारे कूलर भाई इसके ऊपर चढ़ चुके हैं। ये देखो भाई, अरे यार एक रह गया भाई, ये किधर अंडर कवर छुपा बैठा था, इसको रख देता हूँ इसके ऊपर। ठीक है भाई, ये देखो रेलगाड़ी बन चुकी है, काफ़ी ज़्यादा कूलर्स हैं। और ठीक है भाई, अब मैसेकर शुरू होने वाला है। मैं अपनी गाड़ी को ना अंदर ही ले जाऊँगा। पहले भाई इनको मारना मैं शुरू कर देता हूँ। और भाई इतने दिन से पाला हूँ, लेकिन भाई कोई नहीं, मारूंगा फिर भी। और अबे कहाँ जा रहा है, रुक, मारने के लिए क्या करना है, शूट शूट, अबे मर क्यों नहीं रहे भाई, ऐसे ही तो मरते हैं इससे। अच्छा अच्छा अच्छा, इसके अंदर प्रेशर बनाना है क्या, या फिर इसके अंदर कोई गैस वगैरह भरनी है? यार गोली है, मैं मार सकता हूँ फालतू में भाई मैं। ओ पास जाके, पास जाना है, पास जाना है और मर गया। ठीक है, ये भाई इससे ना शायद दर्दनाक मौत नहीं मरते, ये बहुत जल्दी मर जाते हैं। और निकल भाई, एमओ बच रही है बहुत ज़्यादा और स्पीड से भी मर रहे हैं। ठीक है, ये देखो काफ़ी स्पीड से मर रहे हैं। इनकी खाल उतार लूँ क्या पहले? एक सेकंड, निकल। और गेम ना भाई लैग होने लग जाता है अगर मैं इनकी स्किन ना उतारूँ। और एक देखो भाई भारी निकल गया। अब रिलोड करना जल्दी। किधर भाग रहा है, किधर भाग रहा है, किधर भाग रहा है? रुक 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 रुक, निकल। ठीक है भाई ठीक है, बाहर वालों को तो मैं मार ही देता हूँ यार, फालतू में लेके आया भाई मैं उसको। ये गन से मारना ज़्यादा सही है, बहुत स्पीड से मरते हैं भाई गन से। ठीक है भाई इतने मर चुके हैं, पहले मैं इनका मीट निकाल लेता हूँ, क्योंकि ये देखो भाई गेम लैग होना शुरू हो चुका है, क्योंकि जितने ज़्यादा एनिमल बिना स्किन उतरे मरे रहते हैं ना भाई, उतना ज़्यादा ये गेम लैग होता है। फिलहाल तो ये देखो भाई मज़े आ रहे हैं मारने में, कुछ भी बोलो। अब तो भाई मैं हैवानियत पे आ चुका हूँ अपनी, छोड़ो भाई इतने ही काफ़ी हैं। इनका मैं मीट निकाल लेता हूँ पहले। भाई कोई बम का ऑप्शन होना चाहिए था कि मतलब कोई बम लेके आओ और प्लांट कर दो, सारे के सारे पिग मर जाएं, बहुत ज़्यादा आसानी होती है। मतलब बंदूक या फिर कोई भी तरीका हो मारना इतना ज़्यादा आसान नहीं है। और अपनी पिस्टल फिर से निकाल लूँ क्या? एक सेकंड एक सेकंड, फिर से भाई इनको मारना शुरू कर देता हूँ मैं। और एक गोली एक पिग, 1 2 3 4 5 और 6। अरे यार एक चूक गया भाई, एक चूक गया। कोई नहीं भाई, मैं अपनी सी ओ टू गन से मारूंगा। ये तो भाग रहे हैं भाई, ये भाग रहे हैं। थोड़े शांत कौन से हैं? ये वाला शांत है। और रुक, तेरे भेजे के पास लाता हूँ और निकल। ठीक है, अरे यार मर ही नहीं रहे भाई, मर गया। ठीक है, ये वाला है। अरे यार इसकी रेंज भी कम है, ये पिस्टल से ही काम चलाना पड़ेगा। और इसी के साथ भाई ये है मेरा लास्ट पिक। और कितना ज़्यादा भाग रहा है भाई अपनी जान बचाने के लिए। और ये देखो भाई मीट अंबार लगा दिया मैंने मीट का, और चल निकल भाई, गलत जगह पे गोली मार दी। लेकिन ठीक है भाई, बहुत ज़्यादा मुझे अब प्रॉफिट होगा मुझे लग रहा है ऐसा। लेकिन भाई इतने ज़्यादा मैंने पिग पाले थे, लेकिन प्यार से नहीं पाला था मैंने, इनको बस छोड़ दिया था। तो ठीक है भाई, इतना ज़्यादा इमोशनल नहीं होते। बाकी भाई धंधा है तो करना तो पड़ेगा। और अब बस भाई इनका मुझे मीट कलेक्ट करना है, जिसमें भाई मेरी नानी याद आने वाली है मुझे, क्योंकि ये देखो भाई ये सैकड़ों में, और जितने भी मेरे पास कूलर है ना भाई मैं लिख के देता हूँ सारे के सारे कम पड़ने वाले हैं। इतना ज़्यादा ये मीट है, बहुत ज़्यादा मीट है भाई। और सिर्फ 24 की कैपेसिटी है, तो मुझे नहीं लगता भाई ये हज़ार से कम होने वाले हैं पीसेस और मेरे कूलर भाई खत्म हो जाएंगे, लेकिन ये मीट खत्म नहीं होगा। बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा भाई इसको इकट्ठा करने में। तो ठीक है, मैं लग जाता हूँ काम पे और अपनी गाड़ी को तो मैं अंदर ही ले चलता हूँ, क्योंकि ये देखो भाई सारा का सारा मुझे मीट इधर से ही कलेक्ट करना है। और ये वाली गन तो इतनी घटिया निकली ना भाई, मैं तो सोच रहा था बढ़िया गन है, लेकिन ये एक नंबर की घटिया गन निकली और मुझे भाई अपनी पिस्टल का यूज़ करना पड़ा था। तो ठीक है भाई, अब बिना किसी टाइम वेस्ट के सारा का सारा मीट मैं कलेक्ट करना शुरू कर देता हूँ। ये वाला कूलर फुल, मतलब देखो भाई इतनी स्पीड से कूलर बढ़ते जाएंगे। तो ऑलराइट गाइस, जैसा कि मैंने बोला था भाई सारे के सारे मेरे कूलर भर चुके हैं, एक भी कूलर ऐसा नहीं जिसके अंदर भाई एक पीस की भी जगह हो। और मीट देखो भाई अभी भी इतना खाली है कि कम से कम दस कूलर और भर जाएंगे। थोड़ा बहुत बाहर भी पड़ा हुआ है। ओ भाई दो कूलर इधर भी रखे हुए हैं, तो ठीक है इनसे ना मैं बाहर जितना भी मीट पड़ा हुआ है उसको कलेक्ट कर लेता हूँ। और कहाँ कहाँ तक भाई मीट उछट गया ये देखो, मतलब इतनी दूर तक पता नहीं कैसे आ गया ये। और कुछ तो भाई यहाँ पे भी छुपा बैठा है, ये देखो यार, मतलब फार्म के बाहर ये कैसे आ सकता है। ये भी हो चुका है फुल भाई, मतलब एक कूलर रह गया लास्ट जिसके अंदर भाई मीट भरना बाकी है। उसके बाद मुझे पाँच छह कूलर और खरीदने पड़ेंगे यार। मतलब भाई क्या करूं भाई, दिक्कत हो रही है। इतने कूलर्स का मैं लास्ट में क्या करूंगा, अभी तो चलो खरीद लूंगा, लेकिन बाद में भाई ये कूलर मेरे कब काम आएंगे। फिलहाल तो मैं देख लेता हूँ ये मुर्गियां सही है या फिर ओ यार इनकी पॉपुलेशन भी भाई काफी हो चुकी है, इनको भी कंट्रोल में रखना पड़ेगा वरना भाई ये ज्यादा हो जाती है। और इसके ऊपर भी भाई एक कूलर रखा हुआ है, मैं इधर देख लेता हूँ और कूलर्स तो नहीं है जिसके अंदर ना भाई ब्लू मोल्ड पड़ा हुआ है काफी ज्यादा। तो ठीक है इसको मैं निकाल लेता हूँ बाहर, और इस वाले कूलर का भी यूज आ जाएगा मीट को भरने में। चलो ठीक है भाई ये वाला कूलर भी खाली हो चुका है। और भी देख लेता हूँ क्या पता इधर कोई कूलर हो। यहाँ पे शायद एक कूलर हो सकता है। कूलर नहीं भाई, इधर तो बास्केट है, ये देखो बास्केट है इधर, कूलर नहीं है। और मेरा डॉग, ओ भाई इसका फूड और वो कितना कम हो गया, क्या दिक्कत है इसको। फूड है तो, फूड है तो इसका भाई, एक सेकंड एक सेकंड, इसको ना मैं खिला देता हूँ। भाई ये कुछ खा पी क्यों नहीं रहा है। एक सेकंड इसको पैट करके देखता हूँ। और आ मेरे पीछे आ, मेरे पीछे है, इसको देखता हूँ। ये उधर इसका मैंने फूड रखा तो है, लेकिन पता नहीं क्यों ये खा नहीं रहा है। ये देखो इसका फूड है, इसके अंदर पाँच तो फूड है और दस में से छह पानी है, लेकिन पता नहीं क्या दिक्कत है, ये खा ही नहीं रहा है। इसके सामने रख के देखो क्या, पता नहीं भाई ये खाना नहीं खा रहा है यार, क्या दिक्कत है इसका। फूड और वाटर लेवल देखो कम होता जा रहा है, जबकि यहाँ पे फूड पड़ा हुआ है। यार ये मरेगा तो मर जाएगा भाई, मैं क्या कर सकता हूँ अब। ये देखो ये पता नहीं क्यों भाग रहा है इधर उधर। एक सेकंड इसको मैं फॉलो मी करूँ तो कुछ नहीं कर रहा भाई, ये कुछ नहीं कर रहा, ऐसी की तैसी कर रहा भाई, मुझे क्या है भाई, मर जा। मैं तो खाना रख सकता हूँ, उससे ज़्यादा क्या ही करूँगा। बाकी इस वाली गाड़ी को भी लेकर चल लेता हूँ। इधर भी कूलर कोई होगा नहीं यार, इधर कोई कूलर नहीं है। सारे के सारे कूलर भाई भर दिए तुम्हारे भाई ने मीट से। और इस वाली गाड़ी के अंदर ना भाई फ्यूल भी बहुत कम है। और भाई ये वाला लास्ट कूलर था जो भर चुका है। मतलब अब मेरे फार्म में भाई एक भी कूलर नहीं है जिसके अंदर मुझे मीट रखना है। सारे के सारे कूलर भर चुके हैं और भाई मुझे और भी ज्यादा कूलर लेके आना पड़ेगा। तो फिलहाल तो रात हो चुकी है। नहीं यार अभी नहीं सो रहा, अभी मैं ऐसा करता हूँ बर्गर शॉप पे देख के आ जाऊंगा कि उधर क्या प्राइस चल रही है। अगर आज ठीक ठाक प्राइस चल रही होगी तो मैं आज के दिन ही बेचूंगा, लेकिन भाई मेरा काम इतना ज्यादा है ना वो आज निपट नहीं पाएगा, तो शायद भाई मुझे अगले दिन का इंतजार करना पड़ेगा। तो ठीक है, मैं ऐसा करता हूँ, अपने काम से काम रखता हूँ। इधर से भाई मैं ऐसा करता हूँ दस कूलर और खरीद लेता हूँ और फिर सारा का सारा मीट इकट्ठा करके हम सीधा बर्गर शॉप पे ही जाएंगे। सोने तो नहीं वाला मैं, मैं काम ही करने वाला हूँ फिलहाल। और इधर से मुझे one two three four five six seven eight nine ten, दस कूलर खरीदने हैं। 960 का और खर्चा हो चुका है भाई, मतलब इतना ज़्यादा खर्चा कर रहा हूँ मैं, बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं। वैसे यार कूलर को इन्वेस्टमेंट नहीं बोलेंगे, ये तो एक चीज़ है जो कि हमारे पास हमेशा रहेगी। पंद्रह सोलह हज़ार का इन्वेस्टमेंट था मेरा पिक्स के ऊपर, और देखते भाई निकलता कितना है। पिछली बार हमने पिक्स को बेचा था ना तो बत्तीस हज़ार डॉलर हमें मिले थे, तो इस बार ये देखना है कि हमें बत्तीस हज़ार से ज़्यादा मिलेंगे या फिर कम। और ये मेरे दस के दस कूलर भाई इसके ऊपर आ चुके हैं। चलो ठीक है भाई, अब चलते हैं सीधा अपने रेंच पे वापस। और रात का टाइम है, कोहरा टाइप छाया हुआ है और रात के टाइम ही भाई मुझे कंटिन्यू करना पड़ेगा। गाड़ी ठुक गई, रात के टाइम ही काम कंटिन्यू करना पड़ेगा। थोड़ी देर के लिए मैं ब्रेक नहीं लेने वाला। और भाई मुझे ऐसा लग रहा है मैंने ना गड़बड़ कर दी, मुझे ना भाई बड़ी वाली कार्ट की ज़रूरत पड़ने वाली है, तो मैं अपनी बड़ी वाली कार्ट लेके चल लेता हूँ। इसके अंदर कोई सामान नहीं है, चलो बढ़िया, ये अच्छा है भाई, मेरी कार्ट हमेशा खाली रहती है। ठीक है जी, इससे अटैच हो चुकी है। ये सिर्फ वहाँ तक ले जाने के लिए गाड़ी में यूज़ कर रहा हूँ, वरना मैं इस वाली गाड़ी से कार्ट को नहीं खींचूंगा, क्योंकि इस वाली गाड़ी के बस की नहीं है भाई इतनी बड़ी कार्ट को ही खींच सके, इतना ज़्यादा भाई ये दिक्कत देती है। मैं ओ ये देखो, ये देखो भाई, यहाँ तक लाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गया, लेकिन ठीक है इधर ही मैं डिटैच कर देता हूँ इसको और इन कूलर्स को ना अंदर तक पहुँचा देता हूँ इसी वाली गाड़ी से। चलो बढ़िया, और अब भाई काम में जुट जाते हैं फिर से। और भाई इसी के साथ मेरे 10 के 10 कूलर और भर चुके हैं, लेकिन अभी भी भाई ये देखो कुछ मीट के पीसेस रह गए हैं। और इनको भाई मैं ऐसा करता हूँ अपनी गाड़ी में ना ऐसे ही लोड करके ले चलूँगा। आ, यार लेकिन ये गाड़ी के अंदर आएंगे भी तो नहीं भाई, मैं ना थोड़ा सा परेशान हो चुका हूँ कि मैं अब करूँ क्या। लेकिन ठीक है भाई, पहले तो इन कूलर्स को यहाँ से निकालता हूँ मैं बाहर। चलो भाई सारे कूलर लोड हो चुके हैं, तो इनको मैं किधर खड़ा करूँ? आ, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, कुछ मीट के पीसेस तो भाई इस वाली गाड़ी के अंदर ही रखे हुए हैं, तो पहले इस वाली गाड़ी को बाहर निकाल लेता हूँ। और यार ये मैंने फंसा दी, सही बता रहा हूँ, ये देखो इसके टायर थोड़े छोटे हैं ना तो ये नहीं निकल पाएगी। आ, मुझे भाई कूलर से हटाने पड़ेंगे यहाँ से, तभी ऐसा हो पाएगा। तो इनको ना मैं साइड में कर देता हूँ। चलो बढ़िया, यहाँ से कूलर हट के ना अपनी गाड़ी को थोड़ा सा ऐसा करता हूँ, बाहर ना उसके अंदर ही खड़ा कर देता हूँ, क्योंकि इसको मैं यूज़ नहीं करने वाला, मैं दूसरी वाली गाड़ी को ले जाने वाला हूँ यहाँ से। और ये देखो भाई कूलर्स काफ़ी है, मीट भी काफ़ी है। मैं सोच रहा हूँ दस कूलर और ख़रीद के लिए आऊँ क्या? दस नहीं पाँच में ही काम चल जाएगा। चलो ठीक है भाई, पास में ही है जनरल स्टोर, तो ठीक है मैं पाँच कूलर और ख़रीद के लिए आता हूँ। तब तक मैं ऐसा करता हूँ इसके अंदर जितने भी कूलर है ना भाई इनको मैं रख देता हूँ। ठीक है चलो भाई इस वाली गाड़ी को लेकर चलते हैं फिर से जनरल स्टोर। आज तो भाई गधे जैसी मेहनत हो गई, मतलब बहुत ज़्यादा मेहनत हो गई। और भाई मैं सोच रहा था इसी वीडियो में घोड़े भी खरीदूंगा, लेकिन नहीं यार मैं मीट बेचूंगा और वीडियो खत्म करूंगा। भाई सही बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो जाती है, इतना ज़्यादा काम हो जाता तब। और अगली वीडियो में भाई टॉपिक भी मिल गया, मैं दो घोड़े खरीदेंगे, दो से ज़्यादा ही खरीद लेंगे क्योंकि पैसे की कमी नहीं रहेगी। और साथ ही ना अंगूर की खेती भी शुरू कर देंगे। फिलहाल तो मुझे पाँच कूलर खरीदने हैं, one two three four five. भाई इतने कूलर खरीद लिए, लगभग पचास के आसपास मेरे पास कूलर हो चुके हैं। और पता नहीं भाई इनका मैं क्या करूँगा। चलो कोई नहीं भाई, आगे चल के हम सौ सौ पिक भी खरीदेंगे, एक टाइम ऐसा आएगा तब भाई ये यूज़ में आ जाएंगे। ठीक है चलो पांच कूलर ले लिए, अब चलते हैं सीधा रेंच पे वापस। और मौसम देखो भाई क्या ही खूबसूरत लग रहे हैं बादल रात के टाइम। और आज ना इतना ज़्यादा अंधेरा नहीं है रात में, सब कुछ दिखाई दे रहा है, चांदनी रात है तो ठीक है। और यहाँ पे भाई सबसे पहले जितना भी मीट पड़ा हुआ है मुझे वो उठाना है। और इसी के साथ सारे के सारे मीट कलेक्ट हो चुके हैं। तीन ही कूलर में काम चल गया था, दो कूलर रह गए हैं, तो कोई नहीं भाई, दो कूलर को तो मैं छोड़ देता हूँ इसी गाड़ी के अंदर। अब भाई मुझे पता है क्या करना है, पहले तो मैं सोच रहा हूँ सो जाऊँ, लेकिन मुझे सोना नहीं है क्योंकि सोऊंगा तो अगला दिन हो जाएगा। मुझे आज का प्राइस चेक करना है पहले तो, उसके बाद अगर आज प्राइस ठीक नहीं होगा तो हम सो जाएंगे, अगले दिन प्राइस अच्छा आ जाएगा भाई। ठीक है तो पहले तो इस वाली कार्ड को मैं कनेक्ट कर लेता हूँ, हो जा कनेक्ट। ठीक है और अब ना भाई मुझे ये उल्टी इसके अंदर ले जानी है, क्योंकि उससे ना भाई मुझे एक सेकंड एक सेकंड, इतना आसान भी नहीं है भाई इसको बैक ले जाना। ये देखो भाई यही दिक्कत है, बैक ले जाने में बहुत दिक्कतें हैं। ठीक है भाई ये इतनी पास आ सकती है, तो अब मुझे कूलर्स को इसके अंदर जमाना है। और इसी के साथ भाई ये मेरा लास्ट कूलर है जो कि भाई इसके अंदर आराम से फिट हो जाएगा। और भाई मैंने ना सही डिसीजन लिया था इस वाली ट्रॉली को लेके, क्योंकि बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आई, सारे के सारे कूलर आसानी से आ चुके हैं। कोई भी कूलर अंदर तो नहीं रह गया, एक बार देख लेता हूँ। सारा का सारा मीट भी कलेक्ट कर लिया। मतलब भाई थोड़े टाइम पहले ये बार्न हाउस इतना ज़्यादा पिक्स से भरा हुआ था, इतने ज़्यादा जानवर थे। और एक सेकंड एक सेकंड लाइट ऑन कर लेता हूँ। ये सिर्फ दो ही लाइटें तो लगा रखी है भाई मैंने पूरे रेंच में। और अब भाई ये पूरा का पूरा सुनसान वीरान हो चुका है और थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है, लेकिन ठीक है भाई, तो ये तो सिर्फ एक गेम है तो भाई ज़्यादा हमें टेंशन नहीं लेनी चाहिए। और मेरा स्लीपिंग बैग किधर है? गाड़ी के नीचे है शायद, तो इसको मैं रख लेता हूँ अपनी गाड़ी के अंदर, क्योंकि अगर प्राइस ठीक नहीं हुआ ना तो मैं सो जाऊंगा और अगले दिन तो भाई ठीक हो ही जाएगा प्राइस शायद। तो अब भाई अपनी गाड़ी को रास्ते रास्ते ले चलते हैं बर्गर शॉप पे, क्योंकि भाई अब मुझे थोड़ी भी टेंशन नहीं चाहिए कि भाई कहीं गाड़ी अटक गई या फिर ये चल नहीं रही है। और एक सेकंड एक सेकंड, फ्यूल यार फ्यूल कम है, एक सेकंड मैं जेरी कैन ले आता हूँ, पीछे ही भाई मेरा फ्यूल टैंकर है। कोई भी टेंशन नहीं चाहिए मुझे भाई, तो इसलिए मैं सब कुछ सोच समझ के चल रहा हूँ। और ये दोनों की दोनों जेरी कैन पहले से ही फुल हैं, बढ़िया। फ्यूल लगा देते हैं गाड़ी के अंदर ऐसे। और चलो भाई अब चलते हैं सीधा इस मीट को ठिकाने लगाने। और इतना ज़्यादा मीट है, मतलब भाई हद कर दी, इतना ज़्यादा मीट भाई बेचने में मज़ा ही आ जाएगा आज तो। और काफ़ी तगड़ा भाई आज प्रॉफिट होने वाला है, काफ़ी तगड़ा, मतलब पूछो मत, इतना ज़्यादा तगड़ा प्रॉफिट होगा।
और थोड़ा सा शॉर्टकट, भाई मेरी आदत खराब है, मतलब मैंने बोला था रोड रोड ले जाऊंगा, लेकिन फिर भी ऐसे शॉर्टकट ले रहा हूँ, वो भी खतरनाक। और रात का टाइम है भाई, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड यार, गाड़ी ओवरटेक करने दे मुझे, तेरी ऐसे की तैसी, इतना स्लो चल रही है। और आ चुके भाई हम अपनी मंजिल पे। और यार मुझे ना ठीक से इनका अरेंजमेंट भी करना पड़ेगा यहाँ पे, ये और दिक्कत वाली बात है, मतलब यार ये यहाँ पे ठीक से आ नहीं पाएंगे। तो ठीक है, मैं ना अपनी गाड़ी को कुछ ऐसे खड़ा कर देता हूँ। ठीक है, अब मुझे सारे के सारे कूलर अनलोड भी करने पड़ेंगे भाई, दिक्कत हो चुकी है, दिक्कत हो चुकी है, अब मुझे ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। और आज प्राइस चल रहा है 1.3 है, वो भी पोर्क का नहीं है यार, तो मुझे सोना ही पड़ेगा। मेरा स्लीपिंग बैग किधर है? एक सेकंड, पहले मैं सो जाता हूँ भाई, सारे दुख दर्द भूल के। ठीक है भाई, गुड मॉर्निंग, अगला दिन हो चुका है, देख लेता हूँ आज प्राइस बढ़ा है या फिर नहीं। आज भी भाई 1.3 है, वो भी पोर्क और ये सब चीज़ों का यार, मतलब मैं क्या करूँ भाई, बेचूँ या फिर नहीं बेचूँ? मुझे गेम रीस्टार्ट करना पड़ेगा शायद, उससे शायद इसके प्राइस पे फर्क पड़ सकता है। तो ठीक है भाई, मैं एक दो बार गेम रीस्टार्ट कर लूंगा और देखते हैं इसका प्राइस कम ज़्यादा होता है नहीं होता, क्योंकि 1.4 पे तो भाई मुझे कम से कम बेचना ही है ये, उससे कम में तो यार बेचना बेवकूफ़ी होगी। तो पहले तो भाई जितने भी ये कूलर है ना, इनको मुझे ठीक से जमाना होगा। तो लट गई, सारे के सारे बॉक्सेस मैंने जमा दिए और एक बार देख लेते हैं दूर से भाई ये कितना ज़्यादा खतरनाक नज़ारा है। मतलब कूलर्स भाई मैं गिनना भी नहीं चाहता, इतने ज़्यादा हैं ये, और इनको भाई मुझे बेचना है। तो एक दो बार ना मैं गेम रीस्टार्ट करके देख लेता हूँ। ओ चेंज हो चुका है, वाइल्ड मीट मिल्क और बीफ मीट बॉल 1.9 चल चुका है, लेकिन पोर्क का नहीं है। तो भाई मैंने एक बार गेम सेव कर देता हूँ और एक बार गेम रीस्टार्ट करके आते हैं, शायद भाई इसका प्राइस चेंज हो जाए। तो लट गई, तीन चार बार मैंने गेम रीस्टार्ट किया और फाइनली पोर्क का प्राइस आ चुका है डबल। और मेरे सारे के सारे कूलर्स ना एकदम अरेंजमेंट में रखे हुए हैं, जैसे कि आप देख सकते हो। और आज तो भाई इनको बेच के बहुत ज्यादा तगड़ा प्रॉफिट होने वाला है। तो एक बार ना इनका प्राइस चेक कर लेते हैं कि आखिर प्राइस चल क्या रहा है, और देखते हैं भाई दिल को थाम के। और एक सेकेंड एक सेकेंड, क्या हो रहा है भाई ये? भाई ऑप्शन क्यों नहीं आ रहा है, जबकि मैंने सारे के सारे कूलर एकदम ठीक तरीके से जमाए हुए हैं। चौबीस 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 सब कुछ जमाया तो है तरीके से। भाई क्या दिक्कत आ गई, क्या ग्लिच आ गया गेम में? 1440। अरे यार बाकी के कूलर भाई आ ही नहीं रहा ऑप्शन उनका, तो मुझे ना भाई ये ठीक से शायद रखने पड़ेंगे। एक सेकंड एक सेकंड। और मुझे भाई ये भी नहीं पता चलेगा किस कूलर में से पोर्क बिक गया किस में से नहीं, तो मुझे भाई ये ठीक से रखने पड़ेंगे शायद। एक सेकंड, ठीक है भाई मैंने उल्टे सीधे रख दिए, शायद अब ऑप्शन आ जाएगा पोर्क को बेचने का। और आ चुका है भाई चौसठ हजार अस्सी डॉलर, मतलब भाई हार्ट अटैक आते आते रह गया। बत्तीस दूनी होते हैं चौसठ, मतलब पिछली बार हमारा गया था बत्तीस हजार का और इस बार गया भाई चौसठ हजार अस्सी डॉलर का। मतलब यार भाई मानना पड़ेगा डेडिकेशन को, और बहुत ज़्यादा मेहनत करने के बाद फल मिल चुका है। लगभग सोलह हजार का हमारा इन्वेस्टमेंट था और चौसठ हजार का भाई टोटल हुआ है। मतलब भाई फोर्टी एट थाउजेंड सीधे सीधे भाई हमारे प्रॉफिटेबल है। और ठीक है भाई बिना किसी टाइम वेस्ट के सारा का सारा पोर्क मैंने बेच दिया है। और चेक कर लेता हूँ भाई किसी भी कूलर के अंदर एक भी पोर्क रह तो नहीं गया, सारे के सारे कूलर भाई खाली हो चुके हैं। और अब भाई मुझे अपनी गाड़ी के अंदर भी ये जमाने पड़ेंगे। और भाई फाइनली हमने सारा का सारा मीट बेच दिया और एक बार देख लेते हैं। अड़सठ हज़ार आठ सौ इक्यानवे डॉलर हो चुके हैं हमारे पास। मतलब भाई बहुत जल्दी हम एक लाख का आंकड़ा भी क्रॉस कर देंगे इस गेम के अंदर। मतलब एक लाख डॉलर भाई हम इस गेम के अंदर कमा के मानेंगे। और 750 का लोन है भाई, मतलब 750 का लोन एक टाइम पे ऐसा लगता था भाई कैसे चुकाएं कैसे चुकाएं, लेकिन अब भाई ऐसा लग रहा है भाई ये क्या ही लोन है, क्या ही फर्क पड़ जाएगा। 750 का भाई 7000 का लोन होता ना तो भी कोई टेंशन नहीं है। बाकी भाई अब ना मैं बहुत ज्यादा परेशान हो गया इस वीडियो को बनाते बनाते, मतलब भाई काफी लंबी वीडियो हो चुकी है, वो तो भाई मुझे एडिटिंग में ये छोटी करनी पड़ेगी। और आपको ये वाली वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट करके जरूर बताना। और अगली वीडियो में भाई हम घोड़े पालेंगे और अंगूर की खेती भी शुरू करेंगे, तो थोड़ा सा भाई वेट भी करना। तब तक के लिए सबको बाय।